Hello student, today we will start a new chapter, chapter number third, election and the representations. Let us begin election and democracy, जो democracy यहनि कि जो लोग तंतर है और उसमें चुनाओ कैसे होते हैं उनके बीच में क्या relation है उसके बारे में हम हम पढ़ेंगे. Let us begin by asking ourself two simple questions about election and democracy. अगर हम देखें, अगर हम अपने आप से पूछें के दो ऐसे questions जो democracy और election के relation को बताते हैं. First, can we have democracy without holding election? क्या हम बिना चुनाओ के democracy यहनि लोग तंतर की कलपना कर सकते हैं? Second question is, can we hold election without having democracy? और दूसरा question यह है कि बिना लोग तंतरिक विवस्ता के क्या election हो सकते हैं? यानि कि इसमें जो आपस में जो democracy और जो election है उसके बीच में क्या-क्या relationship है? क्योंकि हमारे मन में यह प्रशन उठता है कि democracy बिना election के यानि कि बिना चुनाओ के लोग तंतर कुछ भी नहीं है और साथी साथ बिना लोग तंतरिक विवस्ता के चुनाओ भी नहीं हो सकते हैं तो इन्हीं दो जो questions हैं उस पे हम आज हमारे topic based है Let us have a discussion in the classroom on both these questions by using example for whatever we have learned so far in the previous class The first question reminds us we are the necessity of representations in the large democracy All citizens cannot take the direct part of making every decision हमने पढ़ा है कि जो democracy है उसमें हम देखते हैं कि जो public power जो सारी होती है वो public के पास होती है बट जो public होती है वो हर decision यानि की प्रतिक निर्णय में भाग नहीं ले सकती है मतलब हर निर्णय के लिए public को public उसमें directly involved नहीं हो सकती है Therefore representatives are elected by the public इसलिए जो public होती है यानि की जो जनता होती है जनता अपने प्रतिनीदियों का चुनाव करती है ताके उनके द्वारा निर्णय लिए जा सकें This is how election become important और इससे पता चलता है कि जो election होते हैं वो किस तरीके से एक बहुत महत्पून होते हैं Everywhere is thing for India as the democracy सबी तरह हम देखते हैं कि जो भारत है भारत एक लोग तांत्रिक देश है Our mind invariably turns to the last election Election have today become the most visible symbol of the democratic process अगर हम देखें जो चुनाव हो है चुनाव जो डेमोक्राटिक प्रोसेस है यानि कि जो लोग तांत्रिक व्यवस्ता है उसका एक बहुत महत्पून भाग है उसे के बारे में बताता है कि किस तरीके से इस चेत्र में democratic process यानि कि लोग तांत्रिक व्यवस्ता काम कर रही है we often discuss between direct and indirect democracy हमने direct और indirect यानि प्रतेक्ष और है प्रतेक्ष लोग तंत्र के बारे में भी अधियर किया गया है a direct democracy is one where the citizen directly participate in the day to day decision making and in the running of the government जो हम देखते हैं कि जो direct democracy है प्रतेक्ष लोग तंत्र है उसमें जो citizens होते हैं जो नागरिक होते हैं वो directly participate यानि कि प्रतेक्ष रूप से सहभागी होते हैं कोई भी जो decision लिया जाता है उसमें सभी लोगों को लोगों का लोग भाग लेते हैं और जो government यानि जो सरकार है वो सभी लोगों को लोग साथ मिलकर चलाते हैं the Asian city system the Greece were considered example of direct democracy अगर हम देखें तो जो प्राचीन जो नगर बेवस्ता है उसमें जो ग्रीस में जो नगर बेवस्ता होती थी वो direct democracy का एक बहुत अच्छा उधारण माना जाता है मतलब Greece में उस समय प्राचीन काल में direct democracy चलती थी वहां के लोग सभी जिते भी जो decision होते थे वहां के लोग उसमें भाग लेते थे बनी वूड कंसीडर लोकल गौर्मेंट एप ऐस पिसली ग्राम सभाज तू बी दा क्लोज क्लोस एक्जामपल ऑप डायरेक्ट डेमोक्रसी अगर हम देखें तो जो डायरेक्ट डेमोक्रसी है उसमें जो लोकल ग्रामन्ट एजो इस्तानिये शासन है उसके अंदर जो ग्रा डेमोक्राशी काम उस पर एक्जामफल मान सकते हैं डेमोक्राशी बट इस काइंड ऑफ डायरेक्ट डेमोक्राशी कान नोट बी प्रैक्टिकली वैन डिसीजन हैव तुदा टेकन भाई लैक लैक एंड करोड ओफ पीपल्स देट इस वे रूल बाई दा पीपल यूज यूज ली मेंज रूल बाई पीपल्स रेप्रिजटी रेप्रिजेंटिव अगर हम देखें जो डायरेक्ट प्रतेक्ष कंते हैं इसमें जो डीसीजन है ऐसी डीसीजन जहांपर लाखों क देमोक्राशी प्रतिनीदियों का चुनाव करते हैं उसके उनके द्वारा ही डिसीजन लिये जाते हैं इसके साथ जो एगरिमेंट यानि की एक जो नागरिक होते हैं नागरिकों के दोरे एक समझोते के रूप में अपने प्रतिनीदियों का चुनाव किया जाता है वो गोर्निंग यानिकि जो परसासनी का देश के लिए सरकार और परसासनी को चलाने का काम करते हैं The matter follow the choice the representative is referred to as an elecription और जो representative होते हैं उनको चुनने की जो प्रक्रिया हوتी है जो method होता है उसे हम election कहते हैं इससे जो नागरिक होते हैं नागरिक एक सीमा तक ही जो डिसीजन होते हैं जो निर्णय होते हैं उसमें भाग ले पाते हैं और जो प्रशासन होता है वो रेप्रेसेंटिव के द्वारा ही चलाया जाता है जो नीतियों को बनाने में वह डारेक्ट ली एक्टिव इनवाल नहीं होते हैं जो लोग होते हैं नागरिक होते हैं वो इनडिर्टिव इसमें जो इनवाल होते हैं through their election representative in these agreement where all major decision are taken by election representative the method by which people elected the representative become very important इसलिए जो representative होते हैं यानि जो प्रतीनीदी होते हैं उनका चुनाओ बहुत ही ज़्यादा जरूरी होता है क्योंकि लोगों के चुने गए प्रतीनीदियों के माध्यम से ही जो सरकार बनाई जाती है और जितनी भी जो पॉलिसी जो होते हैं जिते भी जो डिसीजन्स होते हैं वह इन